अब फाइनली दस दिन नहीं, पूरे पंद्रह दिन के बाद वो दिन आ गया जब हमें मैगट्स को बाहर निकालना था। पंद्रह दिन में इनका हाल कुछ ऐसा हो गया है। हाँ तुम्हें शायद अभी मैगट्स दिखाई नहीं दे रहे हो, लेकिन हम इन्हें बाहर निकाल कर भी देखेंगे। सबसे पहले हम अंडे को देखेंगे। अंडे के अंदर तो फंगस लग चुका है, लेकिन मैगट्स तो सिर्फ़ दस पंद्रह ही है, जो अंडा सूखने की वजह से मर चुके हैं। मिठाई के अंदर तो एक भी कीड़े नहीं है। अब फाइनली टाइम है दही का। वैसे इसके अंदर अभी कुछ दिखाई तो नहीं दे रहा, लेकिन ध्यान से देखने पर इसमें बहुत सारे मैगट्स तुम्हें दिखाई देंगे। इसे अच्छे से देखने के लिए मैंने एक जुगाड़ लगाया है। अब मैगट्स काफ़ी क्लियरली दिख रहे हैं। हाँ ये अभी बहुत छोटे हैं, क्योंकि अभी ये सिर्फ़ आधे महीने के ही हैं। अब इनके अंदर से मक्खी निकलेंगे या बीटल, ये मुझे नहीं मालूम। अब लास्ट चने के अंदर तो बहुत सारे स्प्राउट्स आ गए हैं। अब इसके अंदर बहुत ज़्यादा तो नहीं, लेकिन बड़े बड़े मैगट्स हैं।